अस्रामुलेकुम स्टूडेंट्स मैं हुसमीन आपकी फिजिक्स टीचर हम अपने स्लेबर से मूव करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगी कि यह ओनलाइन क्लासिस क्यों हो रही हैं या 10th क्लास में आप आ गए हैं इसका क्या मतलब है यह क्लास आपके लिए कितनी इंपोर्टेंट हैं अब आप 10th क्लास में आ चुकी हैं आप में भी फील कर रहे हों बहुत खुश हो रहे हों टेंपरी बच्चे जो है ना जब टेपर कैंसल होते हैं उसकी जो खुशी होती है ना वो समझते हैं कि पता नहीं यही दुनिया की सबसे बड़ी खुशी है ले लेकिन आप अपने माइंड में रखें आपने पूरा साल 9th क्लास में मिहनत की है ठीक है आप पेपर दे रहे थे जो के कैंसल हो गए हैं बट इसका यह मतलब नहीं है कि आपको ऐसी सबको उठाके नंबर मिल जाएंगे आपको अब 10th क्लास में डबल मिहनत करनी पड़ेगी बिकॉस गॉर्डमेंट ने दो प्लैंस पेश की हैं फर्स जो यह है कि आपके 10th क्लास में जो मार्क्स होंगे उसी को डबल करके 9th क्लास के मार्क्स भी लगाए जाएंगे तो इस तरीके से अगर आपने 9th में उसी मेहनत नहीं भी की तो 10th में आपको मेहनत करनी पड़ेग बिकॉस 10th के मार्क्स ही आपके 9th के मार्क्स में एड होंगे आपके मार्क्स डबल हो सकते हैं ठीक है बच्चो आपके मार्क्स जो है वो डबल हो सकते हैं तो इस वरा से 10th क्लास आपके लिए बहुत ज़्यादा important हो सकती है secondly एक बात और जो आपको सिर्फ 10th में ही नहीं बलके उससे भी ज़्यादा आपको डबल मेहनत करनी पड़ेगी ट्रिपल मेहनत करनी पड़ेगी वो क्या कि एक प्लैन ये भी है कि most probably ज़्यादा chances जो है आपके अगले साल paper 9th के अकठे paper हो तो 9th 10th के बच्चों जब अकठे paper होंगे तो आपका जो syllabus है वो काफी ज़्यादा होजेगा जो आपसे पूरा एक साल में आइस्ता इस्ता पड़के आपने pre 9th पड़ी फिर पूरा regular session पड़ा and pre test session जोईन किया सब जाके भी आपसे syllabus cover नहीं हो पारा था कुछ बच्चों से और दूसरे बच्चे भी अगर बहुत अच्छा प्रिपेर नहीं कर पाये थी या अभी भी डड़े वे थे कि इतना syllabus पेपर देने में से टेंशन डर अब आप सोचें कि अब जो आपका syllabus है अगर डबल हो जाता है तो आप इस तरीके से करना पड़ेगा और उसके अलावा आपको पिछली चीज़ें भी दुबारा से प्यार करनी पड़ेंगी तो बच्चों इसके लिए मैं आप लोगों को जो सजेस्ट करूं कि आइडिया है एड़ाइज आपके लिए वो यह है कि आपको जो पढ़ाया जा रहा है वो आप डेली बेसिस साथ साथ याद करें नाइथ क्लास में अगर आपने थोड़ी बहुत कुताही कर ली के ठीक है हम जब रिवियन होगी टेस्ट सेशन होगा तब जाके स्टार्ट करेंगे वो चले ठीक है नाइथ में कंपेंसेट हो गया लेकिन अब जो हलाते हैं उसमें आपका यह कंपेंसेट नहीं हो सकता फर्स्ट इंग यह कि आपकी क्लासिस जो है वो ओनलाइन हो रही है और यह भी लेट स्टार्ट हुए है यूजिली 10th क्लास का जो सेशन होता है वो 1st April से स्टार्ट हो जाते हैं ठीक है 1st April यह 2nd 3rd यह 5th April के 1st week में स्टार्ट हो जाते हैं अगर हम उसके अकोर्टिंग देखें तो आप लोग अल्मोस्ट वन मन्थ एंड हाफ मन्थ उससे ज्यादा आगे जा रहे हैं मीन आपका क्रीबन डेड़ महीना वेस्ट हो चुक ठीक है बच्चे अब आपका पहली डेड़ महीना जा चुक है जिसमें आप लोग आल्मोस्ट दो से तीन चैप्टर कवर कर जाते हैं लेकिन अब क्योंके वो टाइम वेस्ट हो गया हम उसी को कहते रहें कि हम बहुत टाइम वेस्ट कर चुके हैं तो इसका कोई पाइदा न हैं आप किस तरीके से अच्छे से यूटिलाइज कर सकती हैं कि आपको जो पढ़ाया जा रहा है उसको इस तरीके से याद करें इस तरीके से उसकी स्यारी करें जैसे आपकर नेक्स्ट वीक में ही नेक्स्ट डे में ही बलके आपका उसका पिपड़ है विकोज में भी आपक के लिए एक idea है एक advice है आपके लिए कि 10th class को अब आपको और जादा मिहनत के साथ continue करना होगा ठीक है बच्छे अब 10th class की physics का आज का जो हुमारा lecture है lecture number one ठीक है chapter number 10 chapter number 10 से क्या मुराद है basically metric में आप आप 9th class में physics के पहले 9 chapters पर चुके हैं अब हम जो start करेंगे वो 10th class में chapter number 12 करेंगे sorry chapter number 10 करेंगे जो कि है simple harmonic motion and wave simple harmonic motion और wave बच्छों आज हम थोड़ा सब सिर्फ introductory पढ़ेंगे करेंगे कल से हम proper classes अपनी start करेंगे बच्छ इंट्रोडक्शन में भी आपने थोड़ी बहुत एक दोड़ डेफिनेशन याद करनी है ठीक है बच्छों चैप्टर नंबर 10 है simple harmonic motion सबसे पहले simple harmonic motion and wave and wave ठीक है बच्छों अब simple harmonic motion होता के होता के है पहले पार्ट में simple harmonic motion के बारे में पढ़ेंगे लास्ट में हम waves के बारे में पढ़ेंगे बच्छों simple harmonic motion जो है ना it is a special type of vibratory motion it is a type of vibratory motion या फिर आप कह सकते it is a type of oscillatory motion बच्छों simple harmonic motion जो है वो vibratory motion की एक किसम है और vibratory motion का एक और नाम होता है oscillatory motion vibratory motion को ही oscillatory motion कहा जाता है तो vibratory motion और oscillatory motion इसकी type इसकी एक example है basically simple harmonic motion एक ऐसीть type है type of vibratory motion है या फिर oscillatory motion है अब बच्छों vibratory motion क्या होता है it is oscillatory motion क्या होता है या आपको पता है जिसमें body vibrate करते हैं स改 Ihr में चैत्टर नमबर तू में पढ़ा पूजिशन रिपीड करती है to and fro, आगे पीछे back and forth, वताब आगे पीछे ऊपर नीचे भी हो सकती है, बार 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 ऊपर नीचे पीछे एक fix point के फैर करें अभौने एक पैर पार फैर एक फैर से करें श bona को आप लोगों के English Medium का pages 2 बिलकुल start 5 में भी उपर जो स्टार्टिंग पैराग्राफ है उसमें डेफिनेशन लिखी हुई है अब बोडी सेट टू भी वाइब्रेटिंग एक जिसम को तब कहा जाएगा कि वाइब्रेशन में है इस इट मूव्स बैक एंड फॉर्थ अगर यह आगे पीछे हरकत करें और टू एंड फ् भी लाइन में लिखा वैं अडर टंब फॉर्थ अचलेशन ऑचले एक ताइप है जिसको कहा या क्छा जाता हैं जिसको मोशन जिसको हम SHM से जाहिर करते हैं सिंपल हार्मूनिक मोशन ठीक है बच्चों अब उसके अलावा अब हम स्टार्ट करेंगे जो सिंपल हार्मूनिक मोशन का टॉपिक है वह अभी एक दो पेज छोड़के इंग्लिश मीडियम पेज नंबर फाइफ में देखें सिंपल हार्मूनिक मोशन की ब्लू ब्लू ग्लुप में टार डेफिनेशन लिखिओ ऑओंगी तो पहले मैं आजब आज़ बच्चो यह आपके सामने simple harmonic motion की definition लिखी हुई है क्या लिखी हुई है simple harmonic motion occurs when net force is directly proportional to the displacement from the mean position बच्चो फर्स करें कि यह एक simple pendulum है ठीक है अब इसको मैंने इधर की तरफ force लगाई बच्चो आपको पते है जितनी force ज़्यादा लगाऊंगी उतना displacement ज़्यादा कवर होगा means फासला ज़्यादा होगा तो force to have a displacement के directly proportional है from the mean position वस्ती position से means जितना वस्ती position से displacement ज़्यादा है मतब उतनी ही उस पे force ज़्यादा है and is always directed towards the mean position बच्चो देखें अगर अब simple pendulum को यहाँ ले जाके मैं छोड़ती हूँ यह दुबारा अपनी वस्ती position पे आएगा ठीक है ऐसी होता है न अगर for example यह simple pendulum है मैंने इसको उठा के इधर लेकर गए यह वापिस इधर आएगा ठीक है फिर इधर जाएगा फिर इधर आएगा तो वापिस अपनी mean position के गिरद आता है ऐसी motion को simple harmonic motion करते है simple harmonic motion अकर simple harmonic motion तब होती है when net force is directly proportional to the displacement जब net force जो है वो displacement के directly proportional हो means F जो है वो X के directly proportional X का यहां मतलब है displacement कहां से displacement कितना mean position से mean यह आपकी जो mean position है उदर से यह displacement कितना है उसके directly proportional है and is always directed towards the mean position और वो जो net force है वो हमेशा वस्ती position की तरफ लग रही हो ऐसी motion को simple harmonic motion कहा जाता है तो बच्चों simple harmonic motion के बारे में आपने क्या क्या चीज़ें याद रखनी है इसकी एक तो यह एक fixed point के गिर दिये vibrate करती है इसकी जो motion है किसके गिर्द होती है fixed point के गिर्द होती है ठीक है बच्चों और आपको पता होना चाहिए कि इसकी जो force है वो भी इसी तरफ लग रही होती है इसका acceleration भी इस तरफ लग रहा होता है बागे यह चो बच्चों आप लोगों की यह points है यह हम कल के topic में mainly detail से करेंगे लेकिन सिर्फ कल के लिए आप लोगों ने vibratory motion क्या होता है oscillatory motion क्या होता है उसकी definition उसकी example में simple harmonic motion और vibration को oscillation कहा जाता है oscillatory motion को vibratory motion कहा जाता है और सिर्फ simple harmonic motion की आपने just definition याद करनी है कल हम proper अपना lecture नंबर फर्स जो आपका topic है वो start करेंगे आज के लिए इतना ही और हाँ बच्चों एक बाद मैं बताना बूल गे थी start में वो ये कि आपने इसको कोई pre session नहीं समना pre means जो आप किसी चीज को पहले से pre का मतलब से पहले त्यारी करते है for example pre ninth means नाइंथ में आने से पहले आप pre session में थोड़ी सी त्यारी कर लेते हैं जो कि आप regular ninth में जाके दुबारा पढ़ लेते हैं same pre first year में आप इस तरीके से करते हैं बच्चों याद रखना this is not the pre tenth या आपकी pre tenth नहीं है या आपका regular session है जो कि already बहुत लेट हो चुक है तो आप ये expect ना कीजिएगा कि आपको ये सब कुछ दुबारा से पढ़ाया जाएगा आपको इस दफ़ा कुछ भी दुबारा से नहीं पढ़ाया जाएगा तो आप ये session start से join करें और classes लें और त्यारी करना start करें आज के लिए इतना ही अल्हाफिस